ये जो क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है ना, ये क्वेश्चन कक्षा दस का है। अध्याय हमारी ये दो, जिसका नाम है बहुपद, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं Polynomial, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, यदि P और Q एक द्विघात बहुपद, द्विघात बहुपद क्या नाम क्या है अपना, A x square plus B x plus C, ये जो है अपना द्विघात बहुपद दिया हुआ है के शून्य के, मतलब ये जो द्विघात बहुपद है ना, इसके शून्य क्या है, P और Q है, ठीक है। तो P प्लस Q का मान ज्ञात कीजिए, मतलब इसका और इसका दोनों का योग ज्ञात करना है, और ये दोनों क्या है, P और Q क्या क्या है, शून्य के, तो अपनों को ज्ञात करना है शून्यकों का योग। तो ये द्विघात बहुपद है A x square plus B x plus C, और इसके शून्य क्या है, P और Q है, तो अपनों को P प्लस Q का मान ज्ञात करना है, मतलब शून्यकों का योग ज्ञात करना है। मैंने आपको शून्यकों का योग का सूत्र बताया था, तो शून्यकों का योग का सूत्र होता है शून्यकों का, शून्यकों का योग, इसका सूत्र होता है अपना माइनस बी अपॉन ए। अब देख लो कौन सा ऑप्शन में है ये, minus B upon A, option number B में, तो ये अपना राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक नंबर में पूछा जा सकता है, अच्छा क्वेश्चन है, डायरेक्ट पूछ सकता है एक नंबर में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर यही दूसरा है, यदि P और Q एक द्विघात बहुपद A x square plus B x plus C के शून्य के, मतलब इस द्विघात बहुपद के शून्य क्या है, P और Q है, तो P गुणा Q का मान ज्ञात कीजिए, मतलब दोनों को गुणा कर दिया, शून्य को का गुणनफल। तो मैंने आपको शून्य को का गुणनफल का सूत्र बताया था, शून्य को का गुणनफल, इसका सूत्र होता है हमारा c अपॉन ए। क्या होता है, c अपॉन ए। कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सी। तो शून्यकों का योग का सूत्र होता है माइनस बी अपॉन ए, और शून्यकों का जो गुणनफल का सूत्र होता है वो होता है अपना सी अपॉन ए। दोनों को याद रखना है, इंपॉर्टेंट है दोनों के दोनों, ठीक है। एक नंबर में ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आई होप आपको पूरा समझ में आ गया होगा। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो के लिए इतना ही, अगले क्वेश्चन में अगले वीडियो के साथ मिलते हैं। Thank you.